Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Study Isle में स्वागत है। तो आज हम लोग करने वाले हैं RD Sharma MCQs के क्वेश्चन सर्कल चैप्टर, class 9th का जो सर्कल चैप्टर है उसका, ठीक है। काफ़ी दिनों से इस चैप्टर का वीडियो रह गया था, तो ऑलमोस्ट सारे चैप्टर का जो MCQs है RD Sharma से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, उन सारे चैप्टर्स का मैंने सॉल्यूशन डाल रखा है class 9th और टेंथ का। 9th में एक आध चैप्टर रह गया था, एक सर्कल था, एक एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, तो वो मैं अब अपलोड कर दूंगा, ठीक है। सर्कल से स्टार्ट कर रहा हूँ, पहले सर्कल का सारा वीडियो अपलोड होगा, फिर एरिया ऑफ पैरेललोग्राम भी हो जाएगा। ओके, काफ़ी दिनों से पेंडिंग था, तो जितने लोग देखते हो पहले से उन्हें पता है हम लोग यहाँ पे बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को टारगेट करते हैं, तो ज़्यादा फोकस नहीं करते स्टेप्स पे, ठीक है। फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करना होता है, ठीक है। मैं कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। अब करना तुम्हारा काम होता है, ठीक है, उसे तुम्हें सब्जेक्टिव वे में करना है, ऑब्जेक्टिव वे में करना है, जैसी रिक्वायरमेंट हो तुम्हारी वैसे अटेम्प्ट कर सकते हो। कॉन्सेप्ट तुम्हारा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तुम्हारे जो डाउट्स होंगे वो तुम्हारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, और अगर चैनल तुम्हें यूज़फुल लग रहा है, अगर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर तुम्हें चैनल पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर, जहाँ पे हम लोग MCQs क्वेश्चन करने वाले हैं जो चैप्टर के लास्ट में RD Sharma में गिवन है उसको, ठीक है। चलो तो फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है दिख रहा होगा यहाँ पे, तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि if the length of a chord of a circle is 16 centimeter and is at a distance of 15 centimeter from the center of the circle, then the radius of the circle is, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, कोई सर्कल है, ठीक है, कोई सर्कल है, length of a chord of a circle is 16 centimeter, कोई कॉर्ड है, सेंटर मान लिया ओ, कोई कॉर्ड है ए बी, ए बी का लेंथ कितना है 16 सेंटीमीटर, ए बी है 16 सेंटीमीटर, मैं साइड में लिख रहा हूँ A B is equal to 16 centimetre, और इसका डिस्टेंस कितना है 15, इसका डिस्टेंस ओ डी ये 15 है। हमें क्या फाइंड करना है, रेडियस निकालना है, यानी कि ओ ए, ये रेडियस फाइंड करना है। अब हमें यहाँ पे ये थ्योरम तो पता है कि अगर सेंटर से किसी कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो, वो कॉर्ड तो क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। तो अगर कॉर्ड 16 है तो यहाँ पे ए डी 8 हो जाएगा और बी डी 8 हो जाएगा। अब ट्राइंगल ए ओ डी पे फोकस करो, ये ए है, ये ओ है, ये डी है, एक राइट एंगल ट्राइंगल है तो पाइथागोरस हम लगा सकते हैं। तो ए ओ स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए ओ स्क्वायर हो जाएगा O D square plus A D square, यानी कि ए ओ की बात करेंगे वो under root O D square मतलब 15 का स्क्वायर प्लस ए डी 8 का स्क्वायर।
तो two two five plus sixty four, ये आ जाएगा टू एट्टी नाइन, जो कि आ जाएगा सेवनटीन सेंटीमीटर। यानी कि यहाँ पर रेडियस क्या हो जाएगा, फर्स्ट का आंसर हो जाएगा सी, सेवनटीन सेंटीमीटर। क्लियर है? बस पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करना था। बस थ्योरम क्या लगा कि अगर किसी सेंटर से किसी कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो तो वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है, इस बात का ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट थ्योरम है इस चैप्टर के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं, फटाफट करेंगे जितना कंप्लीट कर सकते हैं पार्ट वाइज। पता है आप लोगों को कि हम लोग पार्ट वाइज करते हैं क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, तो एक पार्ट में सारे क्वेश्चन करना पॉसिबल नहीं होता। The radius of a circle is six centimetre. तो अगेन एक सर्कल बना लो, ये सेंटर है ओ ए, ये सिक्स गिवन है। The perpendicular distance from the centre of a of the circle to the chord which is eight centimetre in length is, हमें अब परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है। कॉर्ड का लेंथ क्या है, एट सेंटीमीटर, तो कोई कॉर्ड है ए बी, ये एट सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे ए बी की जो वैल्यू है वो एट है। हमें ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए O D. Exactly same question है, बस यहाँ पे अब आर गिवन है, ए डी गिवन है, तुम्हें ओ डी निकालना है। तो ए बी कितना है, एट सेंटीमीटर, तो ए डी क्या हो जाएगा फोर और बी डी फोर। तो अगेन लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम, अब डायरेक्टली कर रहे हैं, ठीक है, बार बार मैं एक ही चीज़ नहीं लिखूंगा। तो पाइथागोरस थ्योरम से क्या हो जाएगा, ए ओ स्क्वायर क्या आ जाएगा, ए ओ स्क्वायर हो जाएगा A D square plus O D square, और हमें ओ डी निकालना है, ये डिस्टेंस ये निकालना है। तो ओ डी स्क्वायर क्या हो जाएगा, A O square minus A D square, A O मतलब सिक्स का स्क्वायर माइनस ए डी फोर का स्क्वायर, तो ये तुम्हारा आ जाएगा thirty six minus twenty four, तो ये आ जाएगा टू ट्वेल्व। तो हमें ओ डी चाहिए, ओ डी क्या हो जाएगा अंडर रूट ट्वेल्व, तो अंडर रूट सॉरी ये सिक्सटीन होगा, ट्वेंटी फोर नहीं ये सिक्सटीन होगा, ये टेन हो, ये हो जाएगा सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सिक्स फोर का square, length is eight centimetre, हाँ तो ये आ जाएगा तुम्हारा ट्वेंटी, तो अंडर रूट ट्वेंटी, तो अंडर रूट ट्वेंटी क्या हो जाएगा टू रूट फाइव, तो टू रूट फाइव मतलब ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके सॉरी, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कुछ नहीं, पाइथागोरस थ्योरम हमने अप्लाई किया है, सिंपल सा क्वेश्चन था, जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया वैसे सेकंड किया है। मूव करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पर। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, O is the centre of a circle of radius R, A B is a chord of the circle at a distance of R by two unit from O, तो एंगल बी ए ओ फाइंड करो। अब देखो थर्ड क्वेश्चन में अगेन एक सर्कल बना लिया, सेंटर ओ ले लिया, ठीक है, रेडियस ए ओ ए ले लिया R, and A B is a chord of circle, A B कोई कॉर्ड है A B at a distance of R by two from O, ये डिस्टेंस ओ डी, ये आर बाय टू है, तो find angle B A O, ये एंगल निकालना है हमें, ये एंगल, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ना मैं अगर जितने, अगर आप लोगों को ट्रिग्नोमेट्रिक, ट्रिग्नोमेट्री आता है तो बहुत अच्छी बात है, एक बार में समझ में आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं, जब ट्रिग्नोमेट्री पढ़ोगे कभी, ठीक है, ऑल्दो ये मैं टेंथ का कॉन्सेप्ट यूज़ करूंगा अगर सीबीएसई के अकॉर्डिंग, ठीक है, लेकिन बहुत लोगों ने साइन कॉस पढ़ रखा होगा। अगर फिजिक्स की बात करें, कहीं ना कहीं फिजिक्स में जब तुमने फोर्स पढ़ा होगा तो साइन थीटा कॉस थीटा आया होगा कहीं ना कहीं, ठीक है, तो उस चीज़ को अप्लाई करेंगे। तो ये थीटा एंगल है, तुम्हें ये एंगल निकालना है बी ए ओ, ये 90 होगा, ठीक है, हमें चाहिए थीटा एंगल। तो अब देखो होता क्या है ना, एक राइट एंगल ट्रायंगल मैं अलग से बना रहा हूँ, वेट, यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल हमारे पास है ओ डी ए, ये थीटा है, ये क्या है आर, और ये क्या है आर बाय टू, हमें थीटा चाहिए। तो होता क्या है ना, एक मैं सिम ब्रीफली एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो ट्रिग्नोमेट्री क्या होता है, ट्रिग्नोमेट्री होता है कि एंगल का रिलेशन साइड के रेशियो के साथ, एंगल का रिलेशन साइड के रेशियो के साथ, ये हम पढ़ते हैं ट्रिग्नोमेट्री में, और वो राइट एंगल ट्रायंगल में देखते हैं। तो जो एंगल के सामने होता है ना उसको हम कहते हैं परपेंडिकुलर। तो यहाँ पे ये थीटा एंगल अगर तुम इसे स्टडी कर रहे हो तो इसके सामने जो साइड होगा उसे हम परपेंडिकुलर कहते हैं। और ये जो होता है ये तो पता है 90 के सामने ये हाइपोटेन्यूज होता है। तो यहाँ पे ये आर बाई टू जो परपेंडिकुलर है और ये जो आर है वो हाइपोटेन्यूज है। तो ये अगर परपेंडिकुलर और तुम्हें हाइपोटेन्यूज को यूज करना है तो हम यूज करते हैं साइन थीटा। तो साइन थीटा क्या होता है, वो होता है perpendicular upon hypotenuse, P upon H. तो यहाँ पे परपेंडिकुलर अपॉन एच का लगाएंगे फॉर्मूला, तो साइन थीटा आ जाएगा, परपेंडिकुलर क्या है R by two upon hypotenuse क्या है आर, ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि साइन थीटा की वैल्यू क्या आ गई, साइन थीटा वन बाई टू आ गई। अब साइन थीटा वन बाई टू पता है कब होता है, देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं, साइन थीटा वन बाई टू को हम लिख सकते हैं साइन थर्टी। तो साइन थर्टी की जो वैल्यू होती है वन बाई टू होती है। तो यहाँ से थीटा क्या आ जाएगा, थीटा को हम बोल सकते हैं थर्टी डिग्री। तो यहाँ पे आंसर हमारा आ जाएगा थर्टी डिग्री, ठीक है। अगर समझ में आ गया हो ये कॉन्सेप्ट तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो इस क्वेश्चन के लिए परेशान मत होना, बाद में समझ लेना जब कभी तुम ट्रिग्नोमेट्री पढ़ लो। जैसे मैंने समझा दिया, ये मान लो ये साइन थीटा का फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, थीटा के सामने परपेंडिकुलर, और ये तो पता ही है एच क्या होता है, लगाया फॉर्मूला, और ये बस ये हाफ जो होता है उसको हम साइन थर्टी लिख सकते हैं। तो यहाँ से theta is equal to thirty degree आ जाएगा। क्लियर है?
बस अगर नहीं समझ में आया तो इस क्वेश्चन के लिए इतना परेशान मत होना, कैसे हुआ क्या हुआ, ठीक है, कोई बात नहीं, अगर नहीं समझ में आया बाद में समझ लेना। ओके, तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अगर प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना एक बार, ठीक है। A B C D is a cyclic quadrilateral. तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, इनके क्वाड्रिलेटरल के चारों पॉइंट्स सर्कमफ्रेंस पर लाई करते हैं और अपोजिट एंगल का जो सम होता है वो सप्लीमेंट्री होता है। एंगल ए डी बी थर्टी है, डी सी ए एट्टी है, फाइंड डी ए बी। चलो ठीक है, अब देखो यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन फोर पे आ गए, ठीक है। अगेन आराम से करेंगे क्योंकि चैप्टर थोड़ा सा डिफिकल्ट है तो मैं टाइम लगेगा लेकिन समझ में आ जाएगा। ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, तो हमने एक सर्कल बना लिया यहाँ पे, ठीक है। A B C D, angle A D B, A D B, ये एंगल गिवन है thirty degree. D C A, D C A, ये एंगल गिवन है eighty degree. Find D A B, D A B, हमें ये एंगल निकालना है, ठीक है, हमें ये एंगल निकालना है, कोई बात नहीं निकालते हैं। देखो अब देखो यहाँ पे फोकस करना, इस एंगल को और इस एंगल को, इसको मैंने एक्स बोल दिया, दोनों किससे बन रहे हैं, एडी सेगमेंट से, दोनों एडी सेगमेंट से बन रहे हैं, और ये एंगल भी एडी से बन रहा है। तो angle in a same segment क्या होता है, इक्वल हो जाता है। तो कहने का मतलब है एंगल ए सी डी जो है वो एंगल ए बी डी के इक्वल हो जाएगा, यानी कि 80 डिग्री। मतलब ये जो एक्स है ना, ये 80 डिग्री के इक्वल हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी 80 डिग्री। और ट्राइंगल ए बी डी की बात करें, ए बी डी की, तो ये 30 आ गया, ये 80 आ गया। ओके, तो एंगल सम प्रॉपर्टी से 30 प्लस ये 30 डिग्री, ये एक्स 80 डिग्री प्लस जो हमें एंगल निकालना था ये एंगल डी ए बी, उसको मैं यहाँ पे एंगल ए लिख रहा हूँ, 180 आएगा। तो एंगल ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे एंगल ए मतलब D A B, 180 minus one ten seventy degree. यहाँ पे ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 4 का आंसर क्या हो जाएगा, ए 70 डिग्री। ठीक है, समझ में आ गया होगा। सिंपल है लेकिन इंपॉर्टेंट है, स्कूल के एग्जाम में सब पूछा जाता है। ठीक है, चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे।
क्वेश्चन फिफ्थ देखो, फिफ्थ में क्या है, a chord of length 14 centimetre is at a distance of 6 centimeter from the center of a circle. The length of another chord is at a distance of 2 centimeter from the center of the circle is. कोई बात नहीं, यहाँ पे दो कॉर्ड की बात हो रही है, समझना। सेंटर ओ ले लिया, तो एक कोई कॉर्ड है length 14 centimetre is at a distance of 6 centimetre. ये कॉर्ड है ए बी, ये रेडियस होगा ओ ए, ये डिस्टेंस गिवन है मान लो ए डी, तो ए बी कॉर्ड जो गिवन है वो 14 सेंटीमीटर है और डिस्टेंस क्या है ओ डी का 6। तो ए डी क्या हो जाएगा, अगर ये 14 है तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये 7 और ये 7। फिर दूसरा कॉर्ड है length of another chord at distance of 2 centimetre, वो 2 सेंटीमीटर पे मान लो, ठीक है, मान लो ये कॉर्ड है, चलो इसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, ये कॉर्ड है तो इस पर ड्रॉप किया परपेंडिकुलर, ये सही से कर देते हैं ओ एम, ये 2 सेंटीमीटर है, ये एन बोल दिया हमने और ये पी बोल दिया। तो ये ओ एन भी क्या होगा, रेडियस है, और ए ओ भी क्या है, रेडियस है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पी एन, दूसरे कॉर्ड का डिस्टेंस हमें फाइंड करना है पी एन। ये कोई बात नहीं, तो पहले हम इस साइड जो नीचे है ना triangle A O D, A O D से हम रेडियस निकालेंगे यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। अगेन ये 7 क्यों हो गया, क्योंकि अगर सेंटर से किसी कॉर्ड पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हो उस कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है। मैं बहुत आराम से समझा रहा हूँ क्योंकि सर्कल चैप्टर थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है बच्चों के लिए समझना। तो अगर मैं बात करूँ ट्राइंगल, ट्राइंगल ए ओ डी में, तो आर स्क्वायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी 6 स्क्वायर प्लस 7 स्क्वायर, ओके, ये आर स्क्वायर की वैल्यू हो जाएगी फर्स्ट। और ट्राइंगल ओ एम एन में आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, वो होगी O M square plus M N square. और आर स्क्वायर क्या है, 6 का स्क्वायर 36 प्लस 49। ओ एम क्या है, ओ एम है 2, तो 2 का square 4 plus M N square. यहाँ से एम एन स्क्वायर निकालते हैं तो 36 प्लस 49 कितना हो जाएगा, तो ये तुम्हारा हो जाएगा 15 एट्टी फाइव माइनस फोर, इस फोर को यहाँ माइनस कर दिया, तो एम एन कितना आ गया, स्क्वायर था root eighty five minus four eighty one, तो एम एन की वैल्यू आ गई नाइन। एम एन मतलब ये वैल्यू नाइन आ गई, तो ये भी क्या होगा, नाइन होगा। कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है ना, तो यहाँ पे पी एन जो कॉर्ड है वो क्या हो जाएगा, ट्वाइस ऑफ एम एन हो जाएगा। तो एम एन नाइन आ गया, तो two into nine is equal to eighteen, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, एटीन सेंटीमीटर। तो दूसरा कॉर्ड होगा वो एटीन सेंटीमीटर लॉन्ग होगा। कुछ नहीं किया हमने, यूज़ किया है पाइथागोरस थ्योरम यूज़ किया। पहले ट्रायंगल ए ओ डी पे, ए ओ डी पे पाइथागोरस थ्योरम यूज़ किया, उससे हमने ए ओ निकाला। फिर ट्रायंगल ओ एम एन पे पाइथागोरस थ्योरम यूज़ किया और यहाँ से आर स्क्वायर की जो वैल्यू आई थी वो फर्स्ट इक्वेशन से रख ली हमने, बस। ओके, समझ में आ गया होगा। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था। देख नेक्स्ट देखो, one chord of a circle is known to be ten centimetre, the radius of the circle must be. कोई एक सर्कल है जिसका कोई एक कॉर्ड है ऑफ ए सर्कल जो टेन सेंटीमीटर है, तो radius of this circle must be five centimetre, greater than और इक्वल टू फाइव सेंटीमीटर, और greater than और equal to five centimetre, less than five centimetre, greater than five centimetre. तो समझो यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझा रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर सिक्स को। अब प्रूफ तो क्या ही करूँगा, समझ लेना, ठीक है। देखो अब ये जो कॉर्ड होगा ना, ये कॉर्ड, ठीक है, मान लो ये सेंटर से पास कर रहा है, तो ए बी कितना है टेन, ये सेंटर है, तो ये फाइव और फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो अगर ये कॉर्ड लार्जेस्ट है, डायमीटर के इक्वल मान लिया, तो रेडियस कितना हो जाएगा फाइव, ठीक है, रेडियस हो जाएगा फाइव सेंटीमीटर। उसने कहा है radius of this circle must be, must be क्या होगा, जो रेडियस होगा वो must be greater than five होना चाहिए, फाइव सेंटीमीटर होना चाहिए, greater than equal to five centimetre होना चाहिए, या लेस देन फाइव सेंटीमीटर चाहिए। अब वन कॉर्ड उसने कहा, अब उसने तो ये तो कहा नहीं है कि वो सेंटर से पास कर रहा है, तो मान लिया एक कंडीशन ये हो सकता है सेंटर से पास कर रहा हो, ठीक है, तो रेडियस फाइव हो जाएगा। अब अगर दूसरा लोगे तुम, अगर वो सेंटर से पास नहीं कर रहा, ये तो स्पेशल कंडीशन हो गया, अगर सेंटर से पास करेगा तो इक्वल टू फाइव हो जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ बोला नहीं गया है। अगर सेंटर से पास नहीं कर रहा तो मान लो ए बी कोई कॉर्ड है, ये सेंटर है, ये ड्रॉप किया परपेंडिकुलर, मान लो ओ डी, और ये रेडियस है, ओ डी कितना है 5, A D sorry O D कितना है एक्स। तो अब ये रेडियस, तो ये रेडियस की जो वैल्यू होगी, अगर ये कॉर्ड सेंटर से पास नहीं कर रहा है, इस रेडियस की वैल्यू वो इससे तो बड़ी होगी ना, क्योंकि ये इस ट्राइंगल के लिए हाइपोटेन्यूज बन जाएगा हमेशा, तो 5 से तो बड़ी हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे कोई दूसरा, अगर तुम कॉर्ड को कहीं पे भी ले लो एक्सेप्ट डायमीटर, कॉर्ड को कहीं पे भी ले लो एक्सेप्ट डायमीटर, तो क्या होगा, यही तो होगा। अगर मान लो तुम कॉर्ड ऐसे ले लेते हो, ये सेंटर यहाँ है, तो ये रेडियस होगा, ये परपेंडिकुलर, ये टोटल ए बी कॉर्ड जो है वो 10 है, तो ये ए डी कितना हो जाएगा 5, और ओ है तो ओ ए की वैल्यू आर है, तो आर क्या है इस ट्राइंगल के लिए, तो हाइपोटेन्यूज है, तो ये 5 से तो बड़ा ही होगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन की अगर बात करें कि अगर उसे तुम सेंटर से पास कर रहा है कॉर्ड ये नहीं मानते हो तो, तो रेडियस हमेशा ग्रेटर देन 5 होगा, ठीक है। और तुम, तुम अगर केस मान रहे हो कि वो सेंटर से पास कर रहा है कॉर्ड मान लिया, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू 5 ये भी सही हो सकता है, ठीक है। तो क्लियर नहीं किया गया, उसने कहा वन कॉर्ड ऑफ ए सर्कल, तो वन कॉर्ड हो सकता है सेंटर से पास कर रहा हो, सेंटर से पास नहीं भी कर रहा हो, तो सेंटर से पास कर रहा है तो मतलब वो स्पेशल केस हो गया, तो उस केस में इक्वल टू 5 हो जाएगा। तो स्पेशल केस लेके हम क्वेश्चन को सॉल्व करते नहीं है, तो हमने मान लिया सेंटर से पास नहीं कर रहा, कोई रैंडम कॉर्ड है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ग्रेटर देन 5, ठीक है। मैंने दोनों एक्सप्लेन कर दिया है, अगर सेंटर से पास करेगा तो इक्वल टू 5 होगा, सेंटर से पास नहीं करेगा तो ग्रेटर देन 5 ही होगा हमेशा। ओके, चलते हैं अपने सेवन्थ क्वेश्चन पे। चलो सॉरी जुकाम हो रखा है। तो सेवन्थ की अगर बात करें तो सेवन्थ क्या होगा हमारा क्वेश्चन देखो, ABC is a triangle with B as right angle, AC 5, ABC कोई ट्रायंगल है, AC 5, AB 4, a circle is drawn with A as a center। हमने कोई सर्कल बनाया है A as a center, okay, and AC as a radius, AC क्या हमारा रेडियस है, ओके। चलो तो ये देखो A B C, A B कितना है, AC है 5, AB है 4। A circle is drawn with A as a center, A center लिया है और AC radius लिया है, तो AC radius लिया है तो सर्कल अगर देखो C पॉइंट से पास करेगा, ठीक है, AC तुम्हारा रेडियस है, तो मान लो कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है, ए सी रेडियस है, ये आगे इस, इसको एक्सटेंड कर दिया, इसको इसे ज्वाइन कर दिया, ऐसा कुछ, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है, the length of the chord of the this circle passing through C and B is, तो सी और बी से पास करने वाला कॉर्ड ये मान लो सी डी, इसको मैंने एक्सटेंड किया, इसकी लेंथ क्या होगी। तो अब देखो अगर ये सर्कल है, पाइथागोरस थ्योरम से क्या हो जाएगा, ये फाइव है, ये फोर है, ये फाइव है, ये फोर है, तो ये सी बी ये क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम निकाल लोगे, जो अभी तक हम बाकी क्वेश्चन में काम कर रहे थे, निकाल लेना। और ये कॉर्ड क्या हो जाएगा, अगेन ये अगर ये फाइव है, ये फोर है, तो ये भी थ्री हो जाएगा, या इसको इसका बी सी का डबल कर दो, सी डी आ जाएगा। तो यहाँ पे कॉर्ड क्या आ जाएगा, three plus three six centimetre, answer हो जाएगा डी। उम्मीद है समझ में आ गया होगा, ठीक है। ए सी रेडियस बनाना था हमें, ए सेंटर बनाना था, तो सर्कल ऐसा ही कुछ पास करेगा, और इस सी बी को हमने एक्सटेंड किया, एक कॉर्ड बनाया, उस कॉर्ड का लेंथ निकालना था। तो पाइथागोरस थ्योरम लगाया इस ट्रायंगल में, ये थ्री आ गया, वैसे ही इसका डबल कर दो तो सी डी क्या हो जाएगा सिक्स, या अगर इस ट्रायंगल में भी पाइथागोरस थ्योरम लगा दो तो ये भी थ्री हो जाएगा, three plus three six. Okay, move करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर एट पे, ठीक है। तो यहाँ पे सॉल्व कर लेना, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, उम्मीद है क्लियर हो जाएगा। अगर अभी भी क्लियर नहीं होता है किसी का तो बताना मुझे कमेंट सेक्शन में, नेक्स्ट वीडियो में मैं ट्राई करूंगा क्वेश्चन को सॉल्व करने का। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Eight, A B B C and C D are equal chords of a circle. A B B C C D are equal chords of a circle with centre O as centre and A D is a diameter. चलो अब देखना सर, ठीक है, समझा दूंगा मैं। ए डी डायमीटर है तो हमने ये ले लिया, ए डी सेंटर ओ। यहाँ पे ए बी बी सी, तो मान लिया कोई ए बी कॉर्ड है, बी सी कॉर्ड है एंड सी डी कॉर्ड है, ये इक्वल है। तो ए ओ तो रेडियस होगा और ओ डी भी रेडियस होगा, तो A B B C C D are equal chords, ठीक है। इसको ज्वाइन किया, पूछा क्या गया, angle A O B, A O B, ये ओ बी भी क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ की अगर बात करें, हाँ ये भी आर है, ये भी आर है, तो यहाँ पे A B B C C D are equal chords of a circle with centre O as centre and A D is diameter. Okay, तो आर और आर, चलो यहाँ पे ये जो टोटल एंगल है ये 180 होगा, ठीक है, टोटल एंगल 180 होगा। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पे क्योंकि ये कॉर्ड, ये और ये तीनों इक्वल हैं, तो अगर मान लो इन दो ट्रायंगल को हम देखें तो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। अगर हम triangle A O B and B O C की बात करें कॉन्ग्रुएंट होगा, क्योंकि ये A O is equal to O C बोल सकते हो, बी ओ कॉमन बोल सकते हो और B C is equal to A B बोल सकते हो। अगर ए बी एक्स है तो ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा, तो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो अगर ये एंगल एक्स है तो ये भी एक्स हो, सॉरी अगर ये एंगल वाई है तो ये एंगल भी वाई होगा। वैसे ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ठीक है। देखो triangle A O B and triangle O B C congruent क्यों होगा, दो दो रेडियस आ गए, वो आपस में इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। A O is equal to O C और ओ बी कॉमन, तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं A O is equal to O C, O B is equal to O B and A B is equal to B C. ये गिवन है A B is equal to B C are equal chords. तो ऐसे ऐसे ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो सी पी सी टी से ये एंगल जो तुम्हारा है, ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल इक्वल हो जाएगा। तो सिमिलर वे में ये ट्रायंगल, मान लो ये फर्स्ट ट्रायंगल था, ये सेकंड और ये थर्ड, सेकंड और थर्ड भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो अगर ये वाई है तो ये भी वाई हो जाएगा। तो कहने का मतलब है ये y plus y plus y angle क्या हो जाएगा, 180, स्ट्रेट लाइन है। तो three y is equal to one eighty, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, one eighty upon three is equal to sixty degree. तो हमारा आंसर हो जाएगा 60 डिग्री। तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर कोई डाउट है दोबारा देखो वीडियो को, समझ में आ जाएगा, ठीक है। ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट किया, कॉन्ग्रुएंसी लगाया है, ठीक है। मेरे दिमाग में अभी यही आया था, मैंने यही कॉन्सेप्ट लगा दिया, बाकी कुछ और हो सकता है तो देख लेना एक बार खुद से, नहीं तो फिर ये तो सिंपल था ही, ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना था। ओके, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। 10 क्वेश्चन करेंगे, फिर बाकी क्वेश्चन नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। ओके, तो क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे क्या है, let's C be the mid point of an arc A B of a circle such that measurement of A B is 183, ठीक है। तो कोई सी है, जुकाम हो रखा था सॉरी, ठीक है। तो कोई सी है यहाँ पे पॉइंट जो कि मिड पॉइंट है आर्क ए बी का। देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, question number 9, C be the mid point of an arc AB of a circle such that measurement of AB 183 degree. अब समझना इसको।
Measurement of arc A B जो है वो 183 डिग्री है। If the region bounded by the arc A C B and the line segment A B is denoted by S, then the centre O, centre O यहाँ मान लिया। देखो अब अगर मान लो तुम ये आर्क ले रहे हो A B more than 183, तो ये 180 होता है, तो इससे तो बड़ी वैल्यू होगी ना, तो ये तुम्हारी 180 जो होगी वो 180, 183, मान लो ये ए है ये बी है, और यहाँ हमने मिड पॉइंट ले लिया सी, तो ये जो गिवन था सी इज द मिड पॉइंट, तो मेजरमेंट ऑफ ए बी मतलब ये एंगल, ये एंगल, ये सेंटर ओ है, ये पॉइंट, ये 183 है। अब कह रहा है if the region bounded by A C B, A C B से जो रीजन बाउंड हो रहा है and a line segment A B और A B line segment is denoted by S, तो इसको, इस रीजन को हम एस से डिनोट कर रहे हैं, इस रीजन को हम एस से डिनोट कर रहे हैं। तो सेंटर कहाँ लाई करेगा, तो centre of course S region में लाई करेगा, in the interior of S दिख रहा है हमें, ठीक है। सेंटर उस साइड लाई नहीं करेगा, सेंटर इसी साइड लाई करेगा, इंटीरियर ऑफ एस, ठीक है, क्योंकि ये बड़ा पोर्शन है, मोर देन 180 डिग्री है, तो सेंटर इस साइड लाई करेगा in the interior of S, इस बात का ध्यान रखना, ओके। तो सेंटर आएगा वो इस साइड आएगा, एस के साइड, इस रीजन में नहीं आएगा सेंटर, वो इस रीजन में आएगा, ओके। चलो चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 पे। क्वेश्चन 10 क्या है हमारे पास? In a circle the major arc is 3 times the minor arc, the corresponding central angle and the degree measure of two arc are. देखो सेंटर ओ ले लिया, आर्क की बात हो रही है तो हमने एक आर्क बना लिया, ये बी है, ये ए है, ए ओ बी। तो ये ए ओ बी आर्क मतलब ये आर्क जो है ना, ये, ये एक्स है, तो ये क्या हो जाएगा बी ए, ये सी ले लिया, बी सी ए, ये थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो हमें ये फाइंड करना है degree measurement of the two arc, यानी कि ये एंगल और ये एंगल क्या हो जाएगा, तो इसी रेशियो में हो जाएगा, ठीक है। इसके पास एक पार्ट है और इसके पास तीन पार्ट है, तो टोटल क्या होता है, टोटल चार पार्ट हो गए। चार पार्ट में तीन पार्ट इसके पास है, एक पार्ट इसके पास है, तो इसी रेशियो में 360 डिग्री में डिवाइडेड होगा, इसी रेशियो में 360 में डिवाइडेड होगा। तो अगर ये एंगल मान लो y बना रहा है तो ये 3 टाइम्स y बनाएगा, यही तो होगा।
अब हमें पता है y plus three times y is equal to three sixty होगा, तो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, three sixty upon four is equal to ninety degree. तो ये एंगल अगर 90 है तो ये क्या हो जाएगा 270, यानी कि एक एंगल जो बनेगा वो 90 बनेगा, दूसरा 270 बनेगा, दो आर्क का। तो अब यहाँ पे आंसर देख लेना बुक में क्या गिवन है, बुक में सी गिवन है 270 और 90, वैसे 90 और 270 भी हो सकता है अगर दो आर्क की बात कर रहे हैं तो। अच्छा मेजर आर्क मान लो पहले गिवन है तो पहले मेजर आर्क को लेंगे तो आंसर सी हो जाएगा, ए नहीं। तो मोस्ट एक्यूरेट बोलोगे सी, क्योंकि मेजर आर्क पहले आ गया तो मान लो हमने पहले मेजर आर्क फाइंड किया वो 270 है और माइनर 90 है। तो याद रखना अगर इसके पास एक्स पार्ट है तो सेंटर एंगल पे इसी रेशियो में, जिस रेशियो में तुमने आर्क को डिवाइड किया उसी रेशियो में ये सेंट्रल एंगल भी डिवाइड हो जाता है उसी रेशियो में, ठीक है। तो आर्क का रेशियो जो है वो वन इस टू थ्री है, तो सेंटर एंगल भी वन इस टू थ्री में डिवाइडेड होगा, इसलिए अगर ये वाई है तो ये थ्री वाई होगा। ओके, तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 1 टू 10 जिनका डाउट होगा वो क्लियर हो गया होगा, और डाउट होगा मुझे ये पता है क्योंकि जो सर्कल चैप्टर थोड़ा डिफिकल्ट है, वैसे ही बच्चों को डिफिकल्ट लगता है, और क्वेश्चन भी थोड़ा सा डायरेक्टली गिवन नहीं है। स्टार्टिंग में कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली थे, गिवन थे, उसके बाद कुछ कुछ क्वेश्चन जो हमने लास्ट में किया थोड़ा सा डिफिकल्ट, डिफिकल्ट तो नहीं है लेकिन हाँ समझ में नहीं आता कहना क्या चाह रहा है, क्या पूछना चाह रहा है। ओके, तो उम्मीद है क्लियर हो गया होगा सारे डाउट्स। तो अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना अगर वीडियो पसंद लगा हो, आपका कोई भी डाउट क्लियर हुआ हो, आपके लिए यूजफुल था वीडियो। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। जल्दी मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट के साथ, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट है जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 1 से 10 तक किया है, हम नेक्स्ट पार्ट में इसके आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलो तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।